हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका GS IQ EDUCATION के इस यूट्यूब चैनल पे। तो NCERT का ये सार संग, NCERT सार संग्रह जो सिक्स क्लास से ट्वेल्व क्लास तक के सब, सभी इंपॉर्टेंट प्रश्नों को एक जगह संकलित किया गया है, उसका एपिसोड चल रहा है। तो जैसा कि थंबनेल में भी आप लोगों ने देखा होगा, तो ये जो आ, मतलब ये जो सब्जेक्ट है ये पॉलिटी है, इंडियन पॉलिटी, जिसमें ऑलरेडी दो तीन वीडियो या दो तीन एपिसोड को अपलोड किया जा चुका है। अगर आप लोगों ने उस वीडियो को नहीं देखा है तो आप लोग जा करके वहाँ से प्लेलिस्ट के थ्रू या नीचे कमेंट बॉक्स में आप लोग जाइएगा तो वहाँ पे पिन कर दूंगा मैं कमेंट में लिंक को, वहाँ से आप लोग देख सकते हैं, या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक मिल जाएंगी। ठीक है, तो और इस चैनल पे आप लोग नए हैं तो प्लीज़ इसको एंड तक देखिए और इसको सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों अच्छा लगे तो दोस्तों को शेयर कर लीजिए और अपनी सुझाव कोई देना चाहते हैं तो उसको भी दे सकते हैं नीचे। ठीक है, इंतजार रहेगा आपकी सुझाव का। और एक एक चीज़ और मैं बोलना चाहूँगा कि आप लोगों ने बहुत सारा प्यार इस चैनल को आप लोगों ने दिया है और दे रहे हैं, इसके लिए आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। तो चलिए ये चालू कर शुरू करते हैं हम। इंडियन पॉलिटी का एक बहुत ही शानदार टॉपिक है, सातवीं अनुसूची के प्रमुख विषय, important subjects of seventh schedule. तो इसको देख लेते हैं। तो भारतीय संविधान के अंतर्गत सिविल प्रक्रिया संहिता किस सूची का विषय है? तो समवर्ती सूची का। जनसंख्या नियंत्रण और परिवार नियोजन तथा आपराधिक मामले भारतीय संविधान की समवर्ती सूची में सम्मिलित है। शिक्षा किस सूची का विषय है? तो शिक्षा जो है समवर्ती सूची का। आप लोगों को बता दें सूचियां तीन तरह की होती है, ठीक है, जैसे कि एक केंद्र सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। तो पिछला वीडियो में भी मैंने बताया था केंद्र सूची में वैसा मतलब केंद्र सूची में जो भी सब्जेक्ट्स होंगे उस पर कौन सा कानून ब-, कौन कानून बनाने का किसका अधिकार है, तो केंद्र सरकार यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट की है, जो वर्तमान में भी नरेंद्र मोदी की सरकार है। ठीक है, और अगर आप राज्य सूची की बात करें तो राज्य सूची में उन सारे विषयों को वैसे विषय होंगे जिस पे कौन, आ, कौन बनाएगा, लॉ कौन बनाएगा, कानून कौन बनाएगा और उस पर काम कौन करेगा, तो राज्य सरकार करेगी। जैसे अगर आप लोग बिहार से हैं तो बिहार में अभी नीतीश कुमार की सरकार है, लेकिन अभी आचार संहिता लग जाने की वजह से अब तो इलेक्शन है, तो इसलिए अभी बिहार में कोई मतलब कोई किसी की सरकार नहीं है। ठीक है, और बात करें हम समवर्ती सूची की, तो समवर्ती सूची जो है, तो समवर्ती सूची में वैसी मतलब समवर्ती सूची में क्या होता है कि केंद्र आ, मतलब उसमें अप, मतलब केंद्र भी सब बना सकती है और फिर उसके बाद से राज्य सरकार भी मतलब उस पर वो वैसी मतलब कानून को बनाया जाता है कि जो मतलब उसमें आ, केंद्र सरकार बनाती है, जो विवादित सब्जेक्ट्स हैं उसमें रखे गए हैं जिस पे कौन निर्णय लेगा, तो वो केंद्र सरकार ही अवशिष्ट शक्तियों का उसमें निर्धारण किया गया है। एक शब्द में बोलूं तो अवशिष्ट शक्तियों का उसमें जो है कहाँ पे, तो केंद्र सरकार में निहित है और उसको समवर्ती सूची में रखा गया है। ठीक है, मतलब दोनों मिलकर के बना सकती है कानून। ठीक है, तो ये तीन सूचियां मैंने आपको बता दिया। नेक्स्ट देखते हैं कि शिक्षा प्रारंभ में ही राज्य सूची का विषय था, इसे बयालीसवें संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा समवर्ती सूची में स्थानांतरित कर दिया। यानी कि शिक्षा जो था वो क्या हुआ था, राज्य सूची का विषय था, यानी कि राज्य सरकार ही उस पर शिक्षा पे कानून बनाएगी। लेकिन बयालीसवें संविधान संशोधन, जिसको मिनी संविधान सं-, बोला जाता है, मिनी संविधान उसको बोला जाता है, तो उसमें क्या किया गया कि उसको समवर्ती सूची में स्थानांतरित की, स्थानांतरित कर दिया गया, क्योंकि शिक्षा का जो काम है वो केंद्र सरकार भी देखेगी और राज्य सरकार भी देखेगी। नेक्स्ट देखते हैं कि भूमि सुधार किस सूची के अंतर्गत शामिल है, तो भूमि सुधार जो है वो राज्य सूची के अंतर्गत शामिल है। रेलवे पुलिस की सूची का विषय है तो राज्य सूची का विषय है। नेक्स्ट देखते हैं कि आर्थिक नियोजन इकोनॉमिक प्लानिंग किस सूची का विषय है, तो समवर्ती सूची का है। कृषि भारतीय संविधान की सूची से संबंधित है तो राज्य सूची से संबंधित है। भारतीय राज्य किस सूची से में सम्मिलित है, तो राज्य सूची में सम्मिलित है। दंड प्रक्रिया भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची की सूची थर्ड में यानी कि समवर्ती सूची में सम्मिलित है। विवाह, विवाह विच्छेद और गोद लेना आदि संविधान की सातवीं अनुसूची में किसके अंतर्गत सम्मिलित किया गया, तो सूची थर्ड में यानी कि समवर्ती सूची में। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं कि तीनों सूचियों से संबंधित कुछ विषय दिए गए हैं तो उसके बारे में, जैसे कि संघ सूची में कौन-कौन सा है, तो संघ सूची में आपको प्रतिरक्षा है, विदेशी मामले हैं, नागरिकता है, संचार डाक व तार है, नियम कर सेवा है, युद्ध और शांति है, सीमा शुल्क व निर्यात शुल्क है, बीमा है, प्रत्यर्पण है, शेयर बाजार, अंतर्राष्ट्रीय संधि और करार, रेलवे, मुद्रा, रिजर्व बैंक, उसके बाद से फिर समुद्री व हवाई मार्ग, विदेशी ऋण, विदेशी व्यापार, लॉटरी, आयकर, कृषि से भिन्न, आयकर जो है कृषि से अलग है, जनगणना, डाकघर, बचत बैंक, स्टॉक एक्सचेंज। वहीं अगर हम बात करें राज्य सूची की, तो राज्य सूची में लोक व्यवस्था, पुलिस, रेल व ग्रामीण पुलिस सहित उसमें आते हैं। पुलिस में रेल व ग्रामीण पुलिस है, तो रेलवे पुलिस जो है ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो रेलवे पुलिस जो है ना वो राज्य सूची का ही विषय है, ठीक है। और उनका जो सैलरी जो है वो कौन, वो राज्य सरकार ही मतलब उनका सैलरी देती है, ठीक है। कारागार फिर है, भूमि है, स्थानीय स्वशासन है, प्रादेशिक लोकसभा है, लोक स्वास्थ्य है, बाजार एवं मेले हैं, सट्टा जिसको बैटिंग बोला जाता है वह जुआ यानी कि गैम्बलिंग भी है। ये राज्य सूची के विषय के बारे में मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। कृषि भूमि पर संपदा शुल्क है, पशुपालन, सिंचाई, पशुपालन है, सिंचाई है, कृषि आय पर कर, गैस, शराब, मनोरंजन, भू राजस्व या लगान, विद्युत पर कर है, पथ कर यानी कि टोल टैक्स है, प्रति व्यक्ति कर जो कैपिटेशन टैक्स है वो भी राज्य सूची का विषय है। विलासिता की वस्तुओं पर कर आदि है, विलासिता मतलब जो एंटरटेनमेंट आप लोग करते हैं उसी का, ठीक है। समवर्ती सूची में देखते हैं कौन कौन सा है, तो दंड विधि, प्रक्रिया विधि यानी कि जो लॉ बनाने का, का मतलब कानून और राज्य सरकार भी अपने मतलब संविधान में, संविधान नहीं अपने विधान सभा और विधान परिषद जो भी है वहाँ से पास करके बना सकती है, और वहाँ केंद्र सरकार में तो बनते ही बनते हैं, ठीक है। तो प्रक्रिया विधि है, इसमें आर्थिक और सामाजिक योजनाएं हैं, तो इस पे दोनों वालों बना, शिक्षा पे दोनों लोग बना सकते हैं। वन है, विवाह व विवाह विच्छेद है, कारखाने, मजदूर संघ, खाद्य पदार्थों और अन्य पदार्थों का मिश्रण है, जनसंख्या नियंत्रण व परिवार नियोजन है, न्याय प्रशासन है, संपत्ति का अर्जन व अधिग्रहण है, विद्युत है, वाट माप है, वन्य जीव जंतुओं का संरक्षण है, समाचार पत्र, पुस्तकें और मुद्रणालय है, उसके मतलब और स्वच्छता व औषधालय है, औद्योगिक विवाद है, उत्तराधिकार है। और उसके बाद से फिर देखते हैं विधि, वृत्त, चिकित्सा वृत्तियाँ, कीमत नियंत्रण, जन्म मरण पंजीकरण आदि है। वर्तमान में संघ सूची में 100 विषय, राज्य सूची में 61 विषय तथा समवर्ती सूची में 52 विषय शामिल है। उद्देशिका हम लोग देखेंगे, यानी कि प्रियम्बल, यानी कि संविधान की जो आत्मा जो है उसको क्या, संविधान की आत्मा को उद्देशिका बोला गया है, यानी कि इस प्रियम्बल को संविधान की आत्मा बोला गया है। और प्रश्न में यदि रहा कि संविधान की हार्ट एंड सोल किसको बोला गया, तो आर्टिकल 32 है, यानी कि संवैधानिक उपचारों का उपबंध जो किया गया आर्टिकल 32 उसको बोला गया है संविधान की हृदय और आत्मा। किसने कहा था? तो ये बी आर अंबेडकर ने कहा था, भीमराव अंबेडकर, बाबा साहब अंबेडकर ने कहा था। तो प्रस्तावना में हम देख लेते हैं एक बार, प्रस्तावना तो याद होना ही चाहिए सब किसी को जो भी सिविल का तैयारी कर रहे हैं या जो भी एक देश के नागरिक होने के नाते सम, मतलब उद्देशिका यानी कि प्रस्तावना है जो हर किसी को याद होना चाहिए, और वो भी स्टूडेंट वाली बात, ठीक है। तो ये आ, इसको आप लोग एक बार दो बार रोज अगर थोड़ा सा दो मिनट का टाइम निकाल करके पढ़ते हैं तो याद हो जाएगा, ठीक है। अगर नहीं याद है तो याद कर लीजिएगा, क्योंकि इससे भी प्रश्न सीधे सीधे बन जाते हैं। तो प्रस्तावना हम पढ़ेंगे। हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक और राजनैतिक न्याय, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म व उपासना की स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा और अवसर की समता प्राप्त कराने के लिए तथा उन सब में व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र की एकता और अखंडता सुनिश्चित करने वाले बंधुता बढ़ाने के लिए दृढ़ संकल्प होकर अपनी इस संविधान सभा में आज तारीख 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी मिति मार्गशीर्ष शुक्ल सप्तमी संवत 2006 विक्रमी को एतद द्वारा इस संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मार्पित करते हैं। ठीक है, ये 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को ये संविधान की जो प्रस्तावना है उसको बोला गया, इसलिए उस डेट को मतलब संविधान सभा जब बन करके संविधान रेडी हुआ तब उस समय ये उसको अंगीकृत किया गया, अधिनियमित किया गया और आत्मार्पित यानी कि आत्मा से इसको अर्पित किया गया है, थोपा नहीं गया है। हाँ, मैं इस ये संविधान थोपा नहीं गया है, इसमें सभी लोगों की बातों को लिखा गया है, बताया गया है तभी, ठीक है। फिर देखते हैं कि संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव कब प्रस्तुत किया गया, तो 13 दिसंबर 1946 को किया गया। भारतीय संविधान का कौन सा भाग भारत को एक धर्मनिरपेक्ष राज्य के रूप में वर्णित करता है, तो संविधान की प्रस्तावना। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में भारत को एक सार्वभौम समाजवादी धर्मनिरपेक्ष प्रजातांत्रिक गणतंत्र के रूप में घोषित किया गया है। सर्वोच्च न्यायालय द्वारा ऐसा किस वाद में कहा गया है कि अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के अंतर्गत संविधान के प्रस्तावना में भी संशोधन किया जा सकता है, परंतु यह मूल ढांचे का उल्लंघन करने वाला नहीं होना चाहिए। तो यह केशवानंद भारती वाद जो हुआ था 1973 में, उसमें कहा गया है कि संविधान की उद्देशिका में भी हम लोग क्या करेंगे कि संशोधन कर सकते हैं, लेकिन संविधान की जो मूल ढांचा है उसमें कोई परिवर्तन नहीं होना चाहिए। जैसे कि बयालीसवां संविधान संशोधन में वहाँ पे धर्मनिरपेक्ष को हटा करके पंथ निरपेक्ष जैसे शब्द को लाया गया, ठीक है। तो उद्देशिका में भी हम लोग संशोधन कर सकते हैं। संशोधन का जो अमेंडमेंट का जो प्रोसीजर है वो संविधान के आर्टिकल तीन सौ अड़सठ यानी कि 368 में प्रावधान इसका किया गया है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं कि भारतीय संविधान, भारतीय संविधान का आत्मा किसे कहा गया। केवल अगर आत्मा की बात हो तो वो, वो उद्देशिका है यानी कि प्रस्तावना है, प्रियम्बल है, लेकिन अगर हृदय और आत्मा की बात हो तो आर्टिकल 32 है यानी कि संवैधानिक उपचारों का उपबंध, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं कि कल्याणकारी राज्य यानी कि वेलफेयर स्टेट का उद्देश्य अधिकतम जनसंख्या के लिए अधिकतम कल्याण सुनिश्चित करना है। भारत एक गणतंत्र है, रिपब्लिक है, इसका अर्थ है क्या है, इसका अर्थ क्या है, तो भारत में वंशानुगत शासन नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं कि भारत के संदर्भ में धर्मनिरपेक्ष शब्द का सही भाव क्या है, यानी कि धर्मनिरपेक्ष नहीं पंथ निरपेक्ष, यानी कि भारत का राज्य का कोई धर्म नहीं है, भारत राज्य का कोई धर्म नहीं है, मतलब स्पेशली यहाँ पे ये नहीं है कि ये हिंदू राज्य है, हिंदू राष्ट्र है या फिर ये मुस्लिम राष्ट्र, ये इस्लामिक राष्ट्र है, ऐसा कुछ नहीं है। तो ये क्या है, यहाँ पे सभी प्रकार के पंथ के लोग, सभी अपने अपने जो धर्म को मानने वाले लोग यहाँ पे रहते हैं, इसलिए भारत में धर्मनिरपेक्ष शब्द का प्रयोग का वह जो भाव है उसको कहा गया कि भारत में, भारत का राज्य का कोई धर्म ही नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, इसलिए बोला जाता है कि विविधता में एकता का देश, यानी कि यूनिटी इन डाइवर्सिटी, विविधता में एकता का देश या अनेकता में एकता का देश, ठीक है। उद्देशिका में सम्मिलित सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय के तत्व किससे संबंधित है, तो 1917 के रूसी क्रांति से संबंधित है। उच्चतम न्यायालय ने किस वाद में यह धारणा प्रस्तुत किया कि उद्देशिका संविधान का अभिन्न अंग है, तो एस आर बोम्मई बनाम यूनियन ऑफ इंडिया। सभी व्यक्ति पूर्णतः और समान रूप से मानव है, यह सिद्धांत जाना जाता है सार्वभौमिकता का। भारत में लौकिक सार्वभौमिकता है क्योंकि संविधान की प्रस्तावना आरंभ होती है तो हम भारत के लोग, we the people of India के शब्दों से। लोक कल्याण शब्द भारत के संविधान की उद्देशिका में नहीं है। लोक कल्याण की अगर बात आए तो ये संविधान की उद्देशिका में आ, है नहीं है, ठीक है। लेकिन यह बल्कि यह राज्य के नीति निर्देशक तत्व का भाग है और राज्य का नीति निर्देशक तत्व आर्टिकल 36 टू कितना है, आर्टिकल 36 से इक्यावन तक है, ठीक है। आप लोग एक बार देख लीजिएगा। किस संविधान के द्वारा भारतीय संविधान की उद्देशिका में संशोधन किया गया है, तो बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा उसके प्रस्तावना में संशोधित किया गया है। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में जिन आदर्शों एवं उद्देश्यों की रूपरेखा दी गई है उसका विस्तार कहाँ है, तो मूल अधिकारों, राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों एवं मौलिक कर्तव्यों के अध्याय में दिया गया है। राज्य का सबसे महत्वपूर्ण तत्व क्या है, तो संप्रभुता है। समाजवादी यानी कि सोशलिस्ट, अखंडता यानी कि इंटीग्रिटी तथा पंथ निरपेक्ष यानी कि सेकुलर सब संविधान की प्रस्तावना के किस संशोधन के द्वारा सम्मिलित किया गया था? तो ये बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा किया गया था। और मिनी संविधान जो बना था ना, उसे में बोला जा सकता है कि बयालीसवें संविधान संशोधन को बोला जाता है, ठीक है। ये बयालीसवें संविधान संशोधन कब हुआ था, आप लोग कमेंट बॉक्स में इसको जवाब दीजिए। उद्देशिका को राजनीतिक जन्म पत्र यानी कि पॉलिटिकल हॉरोस्कोप की संज्ञा किसने दी है? तो के एम मुंशी ने दी है। प्रस्तावना संविधान का अंग नहीं है, उच्चतम न्यायालय का यह मत किस वाद में व्यक्त किया गया है? तो बेरूबारी संघ मामले वर्ष 1960 में। संविधान निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाले संविधान सभा के सदस्य सर अल्लादी कृष्ण स्वामी अय्यर के अनुसार संविधान की प्रस्तावना हमारे दीर्घकालिक सपनों का विचार है। एक और पॉइंट देखते हैं कि गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्य के मामले में न्यायमूर्ति एम हिदायतुल्लाह ने उद्देशिका को संविधान की मूल आत्मा कहा है। यहाँ पे एक और टॉपिक हम लोग देख लेते हैं कि संघ एवं राज्य क्षेत्र यानी कि यूनियन एंड टेरिटरी, ठीक है। तो देखते हैं कि अनुच्छेद एक में लिखा गया है कि भारत के राज्य क्षेत्र में निम्न क्षेत्र शामिल होंगे, तो राज्यों के राज्य क्षेत्र, संघ राज्य क्षेत्र, ऐसे अन्य राज्य क्षेत्र जो अर्जित किए जाएं। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं कि भारतीय संघ के अंतर्गत किसी राज्य को, थोड़ा सा जूम कर लेता हूं, भारतीय संघ के अंतर्गत किसी राज्य को सम्मिलित करने का अधिकार किससे प्राप्त है? तो भारतीय संघ के अंतर्गत किसी राज्य को सम्मिलित करने का अधिकार किसको है? तो संसद को है। संसद, संसद याद रखिएगा, सांसद नहीं, संसद। संसद में तीन पार्ट मिलाकर के संसद बनता है, बनता है, लोकसभा, राज्यसभा एंड राष्ट्रपति, प्रेसिडेंट। यानी कि लोकसभा में कोई विधेयक मतलब ऑर्डिनेंस आया तो फिर उसको राज्यसभा पास करेगा, और फिर जब तक पर हमारे राष्ट्रपति का सिग्नेचर नहीं होगा तब तक वो बिल नहीं बनता है, ठीक है, एक्ट नहीं बनता है। तो भारतीय संघ के अंतर्गत किसी राज्य को सम्मिलित करने का अधिकार किसे प्राप्त है? तो संसद को है। मतलब कोई और राज्य को इसमें अगर संघ में यूनियन है ना, यूनियन ऑफ स्टेट्स है, इंडिया क्या है, यूनियन ऑफ स्टेट्स है, तो इसमें दूसरे राज्य को अगर शामिल किया जाए तो उसके, उसको करने के लिए संसद के तीनों, तीनों जो तीन लोग हैं, राज्यसभा, लोकसभा और राष्ट्रपति, ये जब तक तीन लोगों का मत नहीं होगा तब तक ये आ, उसको शामिल नहीं किया जा सकता है, ठीक है। और संविधान के प्रथम अनुच्छेद के अनुसार भारत होगा, क्या होगा? तो भारत राज्यों का संघ है, यानी कि यूनियन ऑफ स्टेट्स है, ठीक है। भारत में कितने राज्य एवं संघीय प्रदेश है? तो भारत में 28 राज्य एवं 8 संघीय प्रदेश है, जिसमें राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र भी सम्मिलित है। जैसे 28 पहले 29 राज्य था, लेकिन अब क्या किया गया है कि अब 28 राज्य हो गया है और 8 संघीय, पहले 9 संघीय प्रदेश था लेकिन अब 8 हो गया है, क्योंकि दादर नगर हवेली और उसके बाद से फिर एक और है दादर नगर हवेली और दमन और दीव को क्या किया गया है कि एक जगह सम्मिलित कर दिया गया है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं कि लोकसभा में केंद्र शासित प्रदेशों के लिए अधिकतम कितनी सीटें आरक्षित है? तो 20 सीटें आरक्षित है। दो पृथक केंद्र शासित प्रदेशों के रूप में जम्मू कश्मीर का विभाजन कब किया गया? तो 31 अक्टूबर 2019 को किया गया। दो पृथक केंद्र शासित प्रदेश के रूप में जम्मू कश्मीर का क्या किया गया है कि विभाजन कर दिया गया। कौन कौन सा एरिया किया गया है? तो एक लद्दाख को किया गया और एक जम्मू कश्मीर को कर दिया गया है, ठीक है।
नेक्स्ट देखते हैं कि संघ एवं इसके राज्य क्षेत्र से संबंधित अनुच्छेद कौन कौन से है। तो अनुच्छेद एक में लिखा गया संघ के क्षेत्र का नाम, अनुच्छेद दो में है कि नए राज्यों के प्रवेश अथवा स्थापना का संसद का अधिकार है। तीन में, अनुच्छेद तीन में लिखा है कि नए राज्यों की स्थापना तथा वर्तमान राज्यों के क्षेत्रफल सीमा अथवा नामों में परिवर्तन। अनुच्छेद अगर चार की बात करें तो अनुच्छेद दो और तीन के अंतर्गत बनाए गए कानून जिसके द्वारा पहली तथा चौथी अनुसूची एवं पूरक अनुषांगिक एवं अनुवर्ती यानी कॉन्स्टिट्यूशनल मामलों में संशोधन किया जा सके। नेक्स्ट देखते हैं तो नेक्स्ट पॉइंट हमारा है कि नए राज्यों, राज्य के गठन की शक्ति किसे प्राप्त है। तो नए राज्य की गठन कौन कर सकता है? संसद यानी कि लोकसभा, राज्यसभा और प्रेसिडेंट, ये मिल करके ही नए राज्य की गठन कर सकते हैं। नए राज्यों के पुनर्गठन से संबंधित फजल अली आयोग का गठन किस वर्ष किया गया था? तो फजल अली आयोग का जो गठन किया गया था वर्ष उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में किया गया था। भाषाई आधार पर यानी कि लिंग्विस्टिक बेसिस पे भारत में सर्वप्रथम किस राज्य का गठन किया गया था? तो आंध्र प्रदेश का गठन किया गया था। यानी कि राज्य पुनर्गठन आयोग यानी कि स्टेट, स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन कमीशन ने एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को कितने राज्य तथा केंद्र शासित प्रदेश बनाए थे? तो चौदह राज्य एवं संघ छह संघ राज्य बनाए थे। सिक्किम भारत का एक राज्य किस वर्ष बनाया गया था? सिक्किम भारत का एक राज्य किस वर्ष बनाया गया था? तो छत्तीसवें संविधान संशोधन के अंतर्गत वर्ष उन्नीस सौ पचहत्तर में बनाया गया था। भारत में केंद्र शासित प्रदेशों का प्रशासन किसके द्वारा किया जाता है? तो राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। जूनागढ़ रियासत को जनमत संग्रह के आधार पर हैदराबाद रियासत को सैन्य कार्रवाई के द्वारा तथा भारत में सम, उसको भारत में शामिल किया गया था। जम्मू कश्मीर के रियासत के शासक ने पाकिस्तानी सेना एवं का एवं कबायलियों के आक्रमण से सुरक्षा सुनिश्चित हेतु सुरक्षा सुनिश्चित करने हेतु भारत के साथ विलय पत्र पर हस्ताक्षर करके कश्मीर को भारत में सम्मिलित किया। पहले के विशेष राज्यों को राज्य का दर्जा कब मिला था? तो विशेष राज्यों को राज्य का दर्जा मिला था असम। असम को उन्नीस सौ उनहत्तर में मिला था, नागालैंड को उन्नीस सौ उनहत्तर में ही मिला था, हिमाचल प्रदेश को उन्नीस सौ इकहत्तर में मिला था, मणिपुर को उन्नीस सौ बहत्तर में मिला था, मेघालय को भी उन्नीस सौ बहत्तर में, त्रिपुरा को भी उन्नीस सौ बहत्तर में, सिक्किम को उन्नीस सौ पचहत्तर से छिहत्तर में और मिजोरम को उन्नीस सौ छियासी से सतासी में और अरुणाचल प्रदेश को भी उन्नीस सौ छियासी से सतासी में। यहाँ पे अब क्षेत्रीय परिषद की हम बात करें तो परिषद का नाम है और मुख्यालय उसका कहाँ है और सम्मिलित राज्य एवं संघ राज्य क्षेत्र है। देखते हैं कौन कौन है। तो उत्तरी क्षेत्रीय परिषद में मुख्यालय इसका नई दिल्ली है, इसमें सम्मिलित राज्य है। उत्तरी क्षेत्रीय परिषद में सम्मिलित राज्य है जम्मू कश्मीर, लद्दाख, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, पंजाब, राजस्थान, दिल्ली, चंडीगढ़। केंद्रीय क्षेत्रीय परिषद में देखते हैं तो केंद्रीय क्षेत्रीय परिषद में प्रयागराज इसका मुख्यालय है, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, मध्य प्रदेश तथा छत्तीसगढ़ है। और अगर पूर्वी क्षेत्रीय परिषद की बात करें हम तो इसका मुख्यालय कोलकाता है, जिसमें बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा और सिक्किम है।
पश्चिमी क्षेत्रीय परिषद की अगर बात करें तो इसका मुख्यालय मुंबई है और इसमें जो सम्मिलित राज्य एवं संघ राज्य जो क्षेत्र है वो गुजरात है, महाराष्ट्र, गोवा, दादर, दादरा व नगर हवेली तथा दमन और व दीव है। ठीक है, अगर दक्षिणी पश्चिमी क्षेत्रीय परिषद की बात करें तो इसका मुख्यालय चेन्नई है और इसमें शामिल जो राज्य हैं वो राज्य और केंद्र शासित राज्य हैं, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, तमिलनाडु, केरल, पुदुचेरी और तेलंगाना है। दिसंबर उन्नीस सौ तिरपन में फजल अली की अध्यक्षता में एक तीन दिवसीय, एक सॉरी, एक तीन सदस्यीय राज्य पुनर्गठन आयोग का गठन किया गया था। उन्नीस सौ तिरपन में फजल अली आयोग, आयोग की जो गठन किया गया था, राज्य पुनर् आयोग का गठन किया गया था। अब भारत के 28 राज्य व 8 केंद्र शासित प्रदेश हम थोड़ा सा देख लेते हैं कि कौन-कौन है। तो राजस्थान जिसकी राजधानी जयपुर है, भाषा यहाँ पे हिंदी है, जिलों की संख्या 33 है और क्षेत्रफल जो है, हालांकि ये बीपीएससी के एग्जाम में क्षेत्रफल और ये नहीं पूछा जाता है, ठीक है। तो आप लोग बस आपको अगर बिहार की तैयारी कर रहे हैं तो बस आप लोग इतना याद रखिए, बिहार का केवल देख लीजिएगा या फिर जिस स्टेट पीसीएस का तैयारी करें तो उसका आप केवल देख लीजिएगा, ठीक है। तो मैं क्षेत्रफल और भारत के कुल क्षेत्रफल का प्रतिशत मैं छोड़ देता हूं, बस आपको मैं जिलों की संख्या, भाषा, राजधानी और राज्य का नाम मैं बता देता हूं, ठीक है। तो दो में है मध्य प्रदेश, तो मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल, भाषा यहाँ की हिंदी और जिलों की संख्या बावन। महाराष्ट्र का मुंबई, भाषा मराठी और यहाँ पे जिलों की संख्या छत्तीस। उत्तर प्रदेश का लखनऊ, हिंदी और उर्दू बोली जाती है और उसका भाषा है और पचहत्तर है, जिलों की संख्या पचहत्तर। गुजरात का गांधीनगर, वहाँ पे गुजराती, तैंतीस जिलों की संख्या है। कर्नाटक का बेंगलुरु, वहाँ पे कन्नड़ बोली जाती है, कन्नड़ भाषा है, कर्नाटक का कन्नड़ है और वहाँ पे जो वहाँ पे जिलों की संख्या जो है वो तीस है। आंध्र प्रदेश का हैदराबाद, वहाँ पे जो भाषा है तेलुगु है और जिलों की संख्या तेरह। उड़ीसा जो है उसकी राजधानी भुवनेश्वर, वहाँ पे राज्य भाषा जो है उड़ीसी है, जिलों की संख्या तीस। छत्तीसगढ़ का रायपुर, हिंदी सत्ताईस। तमिलनाडु का चेन्नई, तमिल वहाँ की भाषा और जिलों की संख्या सैंतीस। बिहार का पटना, हिंदी बोली जाती है, हिंदी भाषा है और वहाँ पे यहाँ पे जिलों की संख्या क्या है तो अड़तीस है। और बिहार का आप लोग देख रहे हैं तो इसका चौरानवे हज़ार एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर का क्षेत्रफल है और पूरे भारत का दो दशमलव आठ छः परसेंट है, ठीक है। पश्चिम बंगाल की बात करें तो इसकी राजधानी कोलकाता है, बांग, बांग्ला यहाँ की मुख्य भाषा है और जिलों की संख्या जो है वो तेईस है। अरुणाचल प्रदेश का ईटानगर, अंग्रेजी पच्चीस, झारखंड की रांची, हिंदी चौबीस, असम का दिसपुर, यहाँ की भाषा जो है असमिया है और जिलों की संख्या तैंतीस। हिमाचल प्रदेश का शिमला या फिर धर्मशाला भी बोला जाता है और यहाँ की जो भाषा है वो हिंदी है और जिलों की संख्या बारह। उत्तराखंड का देहरादून या गैरसैंण, इसकी दो राजधानियाँ हैं, एक ग्रीष्मकालीन होती है और एक शीतकालीन होती है, ठीक है।
तो और यहाँ की जो भाषा है वो हिंदी और संस्कृत यहाँ की राज्य की मतलब भाषा है और ये जिलों की संख्या है तेरह। पंजाब की बात करें तो चंडीगढ़, यहाँ पे पंजाबी, जिलों की संख्या बाईस। हरियाणा का चंडीगढ़, हिंदी यहाँ पे बोली जाती है और हिंदी भाषा है और बाईस जिला है। केरल का तिरुवनंतपुरम, मलयालम यहाँ की भाषा है, चौदह जिलों की संख्या है। मेघालय का शिलोंग, गारो यहाँ की राजकीय भाषा और जिलों की संख्या ग्यारह। मणिपुर का इम्फाल, यहाँ का जो भाषा है वो मणिपुरी है और सोलह जिलों की संख्या है। मिजोरम का आइजोल, यहाँ की जो भाषा है वो मिजो है और ग्यारह जिलों की संख्या है। नागालैंड का कोहिमा, यहाँ की भाषा अंग्रेजी और यहाँ जो जिलों की संख्या वो ग्यारह है। त्रिपुरा का अगरतला, यहाँ की जो भाषा बांग्ला और जिलों की संख्या आठ। सिक्किम का गंगटोक, यहाँ पे नेपाली बोली जाती है और जिलों की संख्या जो चार है। गोवा जो है वो पणजी उसकी राजधानी है, भाषा कोंकणी और जिलों की संख्या है यहाँ पे दो। सबसे कम जिलों की संख्या कहाँ पे है तो देखा जाए तो राज्य में देखा जाए तो गोवा है, ठीक है। और तेलंगाना का हैदराबाद और यहाँ की जो भाषा है तेलुगु और उर्दू है और जिलों की संख्या तैंतीस है, ठीक है। केंद्र शासित राज्य को देख लेते हैं हम, तो केंद्र शासित प्रदेश उसकी राजधानी, जिलों की संख्या और यहाँ पे क्षेत्रफल देख लेते हैं। तो सबसे एक नंबर पे है अंडमान और निकोबार, जिसकी राजधानी पोर्ट ब्लेयर है। जिलों की संख्या कितनी है तो तीन है। क्षेत्रफल है आठ हज़ार दो सौ उनचास किलोमीटर। चंडीगढ़ की राजधानी चंडीगढ़ और जिलों की संख्या एक है और क्षेत्रफल जो है एक सौ चौदह किलोमीटर है। दादरा और दादर और नगर हवेली तथा दमन दीव दोनों को एक में कर दिया गया है, तो इसकी राजधानी दमन है। जिलों की संख्या तीन है और क्षेत्रफल छह सौ तीन किलोमीटर है। उसके बाद से देखते हैं दिल्ली। दिल्ली की राजधानी नई दिल्ली है, जिलों की संख्या ग्यारह है और क्षेत्रफल जो है एक हज़ार चार सौ तिरासी है। लक्षद्वीप, लक्षद्वीप का देखेंगे तो कावारती है राजधानी और जिलों की संख्या है एक और इसमें क्षेत्रफल है बत्तीस। और फिर उसके बाद से देखते हैं पुदुचेरी। पुदुचेरी जिलों की इसकी राजधानी पुदुचेरी ही है और जिलों की संख्या चार है और क्षेत्रफल है चार सौ बानवे किलोमीटर, बानवे वर्ग किलोमीटर। और जम्मू कश्मीर देखते हैं तो जम्मू कश्मीर का श्रीनगर और जम्मू दो इसकी राजधानी है, ठीक है। तो जिलों की संख्या बाईस है और इसकी क्षेत्रफल है पचपन हज़ार तीन, पचपन हज़ार पाँच सौ अड़तीस वर्ग किलोमीटर। लद्दाख की अगर बात करें तो लद्दाख का जो राजधानी है लेह, जिलों की संख्या दो और क्षेत्रफल की बात करें तो एक लाख चौहत्तर हज़ार आठ सौ बावन, आठ सौ बावन वर्ग किलोमीटर। और टोटल कुल जिलों की संख्या देखी जाए भारत में तो सात सौ पैंतीस है, याद रखिएगा। और हाँ, अगर केंद्र शासित राज्य में सबसे कम जिलों वाले जो कोई केंद्र शासित राज्य है तो वो कौन सा है, तो लक्षद्वीप है। और केंद्र शासित राज्यों में सबसे ज़्यादा जिलों वाला जो राज्य है वो कौन सा है, तो जम्मू कश्मीर है, ठीक है। और सबसे ज़्यादा केंद्र शासित राज्य में क्षेत्रफल वाला कौन सा राज्य है, तो आप लोगों ने यहाँ पे देखा है कि लद्दाख है, ठीक है। तो चलिए आज का, आज के लेक्चर में, आज के एपिसोड में इतना ही और मिलते हैं फिर जल्द ही नेक्स्ट एपिसोड में। तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। और आप इस चैनल पे नए हैं तो बा-, थोड़ा सा इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा और टेलीग्राम को जरूर ही ज्वाइन कर लीजिए ताकि जब भी मैं न्यू वीडियो को बनाऊँ वहाँ पे आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। वहाँ पे सारी चीज़ें और भी सारे स्टडी मटेरियल का पीडीएफ वहाँ पे अवेलेबल कराया जाता है। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का।